Hello learners and welcome back to your own channel LIY English, learn it yourself. So learners, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास 11th English की poem 2.5 nose versus Eyes, जिसे लिखा है विलियम काउपर ने। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और ह्यूमरस पोएम है और लर्नर्स मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब इस पोएम को बहुत इंजॉय करेंगे। इस वीडियो में हम पोएम को बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, लाइन बाय लाइन रीड करके समझने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में मैं इस पोएम को हिंदी में एक्सप्लेन करने वाली हूँ और इस सेम पोएम को English explanation के साथ मैंने अपलोड कर दिया है आप अपने चैनल पे और उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चाहें तो वो वीडियो भी देख सकते हैं और अगर मेरी माने तो दोनों ही देख लीजिए। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं हमारे वीडियो को। हमेशा की तरह सबसे पहले हम पोएट के बारे में पढ़ेंगे, विलियम काउपर, जो कि एटीन सेंचुरी के बहुत ही फेमस English पोएट और हाइम राइटर रहे हैं। वो ज़्यादातर रोज़मर्रा की ज़िंदगी, एवरीडे लाइफ और नेचर के बारे में लिखते थे और अपनी लिखावट की वजह से, अपनी लिखाई की वजह से उन्होंने एटीन सेंचुरी की नेचर पोइट्री का डायरेक्शन ही बदल के रख दिया। सैमुअल टेलर कॉलरिज ने उन्हें बेस्ट मॉडर्न पोएट भी कहा है। विलियम काउपर ने लॉ की पढ़ाई की थी, लेकिन उन्हें शुरू से ही इस लीगल प्रोफेशन में इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए उन्होंने बाद में लिखना शुरू किया। तो चलिए उनकी पोएम को पढ़ते हैं, nose versus Eyes. उससे पहले देख लेते हैं पोएम का सेंट्रल आइडिया। ये पोएम एक सटायर है। सटायर यानी क्या? जब हम किसी चीज़ की, किसी इंसान की, किसी पूरे सिस्टम की बुराइयों को दिखाते हैं, पॉइंट आउट करते हैं, लेकिन ह्यूमरस और फनी वे में, तो उस शैली को कहा जाता है सटायर। तो ये पोएम सटायर है जुडिशरी सिस्टम पे। ये हमारी लीगल सिस्टम की खामियों को दिखाता है कि कैसे हमारा जो लीगल सिस्टम है, जैसे हम कहते हैं ना कि इंसाफ अंधा होता है, तो ये कितना रॉन्ग हो जाता है कभी-कभी, और इसमें बिल्कुल भी एम्पैथी और कॉमन सेंस यूज़ नहीं किया जाता है कई बार, जिसकी वजह से जो ट्रू जस्टिस है, इंसाफ है, वो नहीं मिल पाता है लोगों को। इस पोएम में एट स्टैंजाज है, आठ स्टैंजा है और हर स्टैंजा में चार चार लाइनें हैं और इसकी राइम स्कीम है A B A B. Now let's read the poem line by line and try to understand. हम पढ़ते हैं line by line, stanza by stanza इस पोएम को और डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। आप देख सकते हैं सारे डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग मैंने नीचे दिए हुए हैं स्लाइड के, you can see and refer them.
Between nose and eyes a strange contest arose. The spectacles set them unhappily wrong. The point in dispute was, as all the world knows, to which the spe- said spectacles ought to belong. तो पोइट कहते हैं कि किसी दिन एक बहुत ही स्ट्रेंज, बहुत ही अजीब व गरीब कॉन्टेस्ट शुरू हो गया है। कॉन्टेस्ट का मतलब यहाँ पे डिस्प्यूट, प्रॉब्लम, फाइट शुरू हो गई। किसके बीच? आईज और नोज, आँखों और नाक के बीच में कॉन्टेस्ट शुरू हो गया, डिस्प्यूट खड़ा हो गया, मुद्दा खड़ा हो गया दोनों के बीच में। और क्या थी इन कॉन्टेस्ट और इस डिस्प्यूट की वजह? स्पेक्टेकल्स यानी चश्मे। क्वेश्चन था कि ये चश्मे किसके हैं, किसको बिलोंग करते हैं, इस पर किसका अधिकार है। आईज और नोज, आँखें और नाक दोनों ही इस बात पर लड़ रहे थे कि जो स्पेक्टिकल्स है वो उनके लिए बना है और वो उनकी प्रॉपर्टी है और वो ही उस पर हक रखते हैं। इसीलिए सुनकर ही आपको बहुत अजीब लग रहा होगा, इसीलिए पोएट इस पूरे केस को अनयूजुअल बोलते हैं, अजीब व गरीब बोलते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो चश्मे हैं बहुत क्लियर है कि हम चश-, चश्मे जो हैं आँखों के लिए पहनते हैं, आँखों की आईसाइट को इम्प्रूव करने के लिए चश्मे पहने जाते हैं, चश्मे आँखों के लिए ही बने हैं। फिर भी यहाँ पे नोज़ इस बात, इस बात पे अपना हक जता रही है कि जो स्पेक्टिकल्स है वो इसको बिलोंग करता है। सुन, सुनकर ही हमें लग रहा है कि बहुत ही अजीब व गरीब कुछ केस होने वाला है। तो ये जो कॉन्टेस्ट है शुरू हो गया दोनों के बीच। So Tongue was the lawyer and argued the cause with great deal of skill and a wig full of learning, which while Chief Baron Ear sat to balance the laws, so famed for his talent in nicely discerning. तो केस शुरू किया गया और केस के लिए ऑब्वियसली सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है लॉयर, कोई वकील होना ज़रूरी है। तो इस केस को सॉल्व करने के लिए वकील की भूमिका दी गई टंग को, यानी कि ज़बान को, क्योंकि बहुत स्किल है इसके पास आर्ग्यू करने के लिए, बहुत लर्निंग भी है, इस वजह से इसे ये रोल दिया गया है कि वो केस को आगे बढ़ाएँ और केस को प्रेजेंट करें। और इसी के साथ ईयर को यानी कानों को चीफ बैरन बना दिया गया। चीफ बैरन यानी कि जज, क्योंकि ये बहुत फेमस है अपने जजमेंट को लेके कि ये बिल्कुल सही जजमेंट करता है। ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि, अ, अ, रियल लाइफ में भी जब हम कोई भी चीज़ें अपनी कानों से सुनते हैं तो हम उस पर विश्वास कर सकते हैं, उस पर हमें कोई भी डाउट नहीं होता है, और अपने कानों से सुनी हुई चीज़ों पे विश्वास करना ही सबसे सही होता है। तो इसी वजह से ईयर हमें कभी भी फेल नहीं करता है, उसका जजमेंट बिल्कुल सही होता है, इसीलिए उसे इस केस के लिए भी चीफ बैरन बना दिया गया है और इस तरह केस स्टार्ट होता है।
In behalf of the nose it will quickly appear, and your lordship, he said, will undoubtedly find that the nose has had spectacles always in wear, which amounts to possession time out of mind. तो केस की सुन, जो सुनवाई है वो शुरू होती है और जो लॉयर है यहाँ पे टंग, वो अपना आर्ग्यूमेंट शुरू करता है in favour of nose. Nose के फेवर में वो सबसे पहले अपना आर्ग्यूमेंट प्रेजेंट करता है और वो कोर्ट को बताता है कि जैसे हम देखते हैं कि हमेशा से ये जो नोज़ है, नाक ही है जो चश्मे को पहनते आ रही है, और कोई भी चीज़ पहनना मतलब उस चीज़ को ओन करना। ऑब्वियसली हम किसी चीज़ को तभी पहन सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं जब वो हमारी खुद की हो। तो हमने हमेशा से देखा है कि ये नोज़ ही हमेशा से चश्मे को पहनते आ रही है, तो ये बिल्कुल क्लियर है कि ये ही इसकी मालकिन है। Then holding the spectacles up to the court, your lordship observes they are made with a straddle as wide as the ridge of the nose is, in short, designed to sit close to it just like a saddle. फिर आर्ग्यू करने के साथ साथ ये जो लॉयर टंग है वो चश्मों को पकड़ के सबको कोर्ट में दिखाती है, इस तरह के सब उस देख सके वो जो दिखाने की कोशिश कर रही है। वो बताती है कि लॉर्डशिप आप देखेंगे कि ये जो चश्मे हैं इसके ऊपर स्ट्रैडल बने हुए हैं। स्ट्रैडल कभी लर्नर्स आप लोगों ने चश्मे देखे होंगे, दोनों ऐनक के बीच में जो दो छोटे-छोटे पार्ट्स होते हैं, जो स्ट्रैडल के पीसेस होते हैं, जो नाक पे फिट बैठने के लिए रखे जाते हैं, बनाए जाते हैं, उसको पॉइंट आउट करते हुए टंग कह रही है कि आप देखेंगे कि ये जो चश्मे हैं वो स्ट्रैडल से बने हुए हैं और वो इतने ही साइज़ के एग्जैक्टली है जितने की हमारी नाक की रिज होती है, जो नोक होती है। तो ये इसी तरह बने हैं कि नाक के ऊपर फिट बैठ सके। तो मतलब ये हुआ कि जो चश्मे हैं वो बिल्कुल नाक पे बैठने के लिए बने हैं, यानी कि ये नाक के लिए ही बने हैं और नाक का ही इस पर हक है। Again would your lordship a moment suppose 'tis a case that has happened and may be again, that the visage or countenance had not a nose, pray who would or who could wear spectacles then? फिर ये जो टंग है, ज़बान की जो ये लॉयर है, जो वकील है, ये बहुत ही एक मजबूत दलील फिर से प्रेजेंट करती है कोर्ट में। वो बताती है कि सोचो, मान लो कि अगर किसी भी फेस पे नो नोज़ यानी नाक होती ही नहीं तो कैसे कोई स्पेक्टिकल्स पहन पाता या पहनता। तो हम देखेंगे कि हमारे फेस के ऊपर जो नाक है, नाक के ऊपर ही जब हम चश्मे पहनते हैं वो नाक के ऊपर ही एक्चुअली फिट आते हैं, और अगर नाक ना हो तो शायद चश्मे पहनना बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि जब हम चश्मा पहनते हैं तो वो बिल्कुल नाक के ऊपर बैठा होता है। तो इस पॉइंट को लेकर ये लॉयर कह रही है, लॉयर टंग कह रहा है कि अगर किसी फेस के ऊपर नाक होती ही नहीं तो क्या कोई चश्मा पहन पाता? नहीं। तो इससे ये बात बिल्कुल भी क्लियर है कि जो स्पेक्टिकल्स है वो सिर्फ और सिर्फ नोज़ के लिए बने हैं, ये जो चश्मे हैं वो सिर्फ और सिर्फ नाक के लिए बने हैं।
On the whole it appears and my argument shows, with a reasoning the court will never condemn, that the spectacles plainly were made for the nose and the nose was as plainly intended for them. तो फाइनली इस तरह ये जो लॉयर टंग है nose के फेवर में अपना जो केस है वो फिनिश करता है, अपना प्रेजेंटेशन, अपनी दलीलों की समाप्ति करता है। वो कहता है कि सारी जो दलीलें मैंने दी है, ये जो सारे प्रूफ मैंने दिए हैं, उससे बिल्कुल साफ़ है और मुझे पूरा भरोसा है कि जो हमारे जज है वो बिल्कुल भी इस चीज़ से इनकार नहीं कर सकते हैं कि जो चश्मे हैं वो नाक के लिए ही बने हैं और नाक जो है चश्मे के लिए बनी है। Then shifting his side as a lawyer knows how, he pleaded again in behalf of the eyes. But what were his arguments, few people know, for the court did not think they were equally wise. फिर पोइट कहते हैं कि जैसे लॉयर फेमस है इस चीज़ को लेके उनको बिल्कुल पता है और उनके लिए बहुत आसान है अपनी साइड को चेंज करना, उनकी कोई एक पर्टिकुलर लॉयल्टी नहीं होती है, कोई ऑनेस्टी नहीं होती है। ये यहाँ पे बहुत सीधा कटाक्ष कर रहे हैं वो लॉयर के प्रोफेशन को। वो कहते हैं कि कैसे लॉयर को पता है अपनी साइड को शिफ्ट कर देना, तो उसी तरह ये जो हमारी लॉयर है, लॉयर टंग, वो अपनी साइड जो है अब शिफ्ट कर देती है। अब तक जो वो nose के फेवर में आर्ग्यूमेंट प्रेजेंट कर रही थी, अब वो अचानक से आइज़ के फेवर में आर्ग्यूमेंट करने स्टार्ट हो जाती है। और पर उसके क्या आर्ग्यूमेंट थे आइज़ के फेवर में लेकर वो किसी को नहीं पता, किसी ने उन पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि लोगों की नज़र में वो इतने कन्विंसिंग नहीं थे, इतने अच्छे और इंटरेस्टिंग नहीं थे जो आर्ग्यूमेंट उसने nose के फेवर में प्रेजेंट किए थे उसके मुकाबले में। So his lordship decreed with a great solemn tone, decisive and clear, without one if or but that, whenever the nose put his spectacles on, by daylight or candlelight, eyes should be shut. आखिर में जो हमारे जज है वो बिल्कुल सीरियस टोन के साथ, बहुत सीरियसनेस के साथ, बिल्कुल क्लियर और बिल्कुल पक्के तौर पे डिसीजन लेके अपना जो जजमेंट है वो अनाउंस करते हैं। बिल्कुल भी उसमें हिचकिचाहट नहीं है उनको, वो बिल्कुल क्लियर है अपनी डिसीजन को लेके। और उनका डिसीजन ये होता है कि चश्मे जो है वो nose को बिलोंग करते हैं, नाक को बिलोंग करते हैं। इससे ज़्यादा उन्होंने ये भी कहा कि आज के बाद से कभी भी नाक जब चश्मे पहनेगी, nose कभी भी स्पेक्टिकल्स पहनेगी, तो आँखों को हमेशा बंद रहना होगा, चाहे वो दिन हो या रात। तो इस तरह से ये केस ख़त्म हो गया और हम देख सकते हैं कि कितना नॉनसेंसिकल जजमेंट पास हुआ एंड में इस केस के, कि जो nose है उसको ओनरशिप दे दी गई चश्मे की, जबकि उसका कोई लेना देना नहीं है। हमें पता है रियल लाइफ में चश्मे का नाक के साथ कुछ भी लेना देना नहीं होता है। चश्मे जो है आँखों के लिए पहने जाते हैं, आँखों की बिनाई को देखने की नज़र को इम्प्रूव करने के लिए पहने जाते हैं, लेकिन फिर भी जो डिसीजन आया वो आया nose के फेवर में। साथ ही ये भी कहा गया कि जब भी चश्मे पहनेगी नाक तो आँखों को बंद रहना होगा, चाहे वो दिन हो या रात हो। अब उसके डिसीजन के बाद क्या इफ़ेक्ट होता है, क्या नेगेटिव पॉइंट हो सकते हैं, उसके क्या नुकसान हो सकते हैं, जज को उसकी बिल्कुल परवाह नहीं है। वो बिल्कुल क्लियर है अपनी डिसीजन को लेकर और उन्होंने अपना डिसीजन पूरी तरह से सुना दिया है, अनाउंस कर दिया है। तो हम देख सकते हैं कितनी सफाई से, कितनी चतुराई से और कितनी आसानी से पोएट ने ये जो फ्लॉज है, जो बुराइयां हैं हमारे लीगल सिस्टम की, उसको प्रेजेंट की है इस पोएम के थ्रू और कितना फ़नी वे में, कितना लाइट वे में। आइए एक बार समराइज़ कर लेते हैं क्या कुछ हमने इस poem में पढ़ा है। हमने देखा है कि ये poem एक सटायर है जो जुडिशियल सिस्टम की बुराइयों को पॉइंट आउट करता है, हाईलाइट करता है, बट ह्यूमरस वे में। वो बहुत जो सीरियस खामियां हैं हमारे जुडिशरी सिस्टम में उसको पॉइंट आउट करते हुए कहता है कि कैसे जो हमारा जो जुडिशरी सिस्टम है उसमें कॉमन सेंस नहीं है, एम्पैथी नहीं है, बिल्कुल भी बस फैक्ट्स और प्रूफ को देखकर जो जस्टिस दिया जाता है कई बार वो कितना रॉन्ग हो सकता है और ऐसे डिसीजंस जो है असल मायने में जो इंसाफ है उसके मीनिंग से बिल्कुल हट कर होते हैं। तो इसी के साथ पोइट हमें एक मैसेज भी दे रहा है, एक डीप मैसेज दे रहा है ये कि हमें किस तरह अपनी सेंसेस को बिल्कुल समझदारी के साथ, समझबूझ के साथ इस्तेमाल करना चाहिए, स्पेशली कोई चीज़ को जज करते हुआ वक्त और स्पेशली कोई डिसीजन लेते वक्त। कई बार हमारा रॉन्ग जजमेंट, किसी चीज़ को अगर हम गलत जज कर जाए तो और कोई फैसला कर ले तो ये कई बार कितना सारा इनजस्टिस और कितने सारे नुकसान ला सकता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आप सबको इस poem से मज़ा आया होगा, इस वीडियो में मेरे साथ पढ़ने में मज़ा आया होगा। मेरी तरह अगर आपने इस poem को एंजॉय किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। Thank you very much.